नमस्ते दोस्तो बेस्ट बिजनस एन्बी चैनल पर रोज की तरह आज भी मैं आप सभी का सवगत करता हूँ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बॉयलर चिक्स आने के चार दिन बाद पाचवे दिन क्या करना है दोस्तो आज हमारा पाचवा दिन है दोस्तो चिक्स आके हमें चार दिन पूरे हो चुके है और आज आप देख सकते हैं कि हमने हमारे आटोमेटिक डिंकर जो पानी के आते हैं वो चालू कर दिये दोस्तो ये जो आप डिंकर देख रहे हैं ये धुमाल कंपनी का डिंकर है दोस्तो इस चिक्स फिडर कम थे तो हमने इसे जम्बो फिडर भी लगाए हुए दोस्तों सिफ उनका उपर का जो जखकन आता है वो निकाल के रख दिया है आप देख सकते हैं कि हमने फिडर में भी दाना दिया हुआ है जम्बो फिडर में और मैं आपको बता दू कि आज मेडिसिन में हम हमें कल इनका चटवा दिन रहेगा तो हमें इन्हें लासोटा वैक्सिन याने फर्ष्ट वैक्सिन करना है तो करके हम इन्हें आज पूरी तरह से साधा पानी चलाएंगे दोस्तों और मैं आज का पूरा रोटिंग आपको बता दू हम नीचे पेपर पर अभी धान चावल का जो बुरामद आता है दोस्तों चावल का चिलका जिसे हम धान कहते हैं वो बिछाएंगे पतली-पतली सी और शाम को वापस से बुरूडिंग करेंगे दोस्तों लेकिन हम पूरी तरह से कल से बुरूडिंग रिवस लेते हुए जा रहे दोस्तों सेफ हम दो हैलोजन की आखों में यूज नहीं करतें तो पानी में वैक्सिन कैसे किया जाता है इसके बारे मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा और ब्लैक ब्रूडिंग कैसे की जाती है ये भी बताऊंगा इसलिए आप हमारे चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले द धन्यवाद